चले आगे बढ़ते बात मध्यप्रदेश की कर लेते हैं मध्यप्रदेश के भिंड जिला कलेक्टर अपनी बयानों को लेकर कई बार सुर्ख्या बचो चुके हैं लेकिन इस बार अपनी तेवर को लेकर मुश्किल में फज गए हैं धरसल जिला अस्पताल में इलाज करा ने पहुंचे मरीज के अटेंडर की ही कलेक्टर साहब ने कलास लगा दे रिपोर्ट के जरी दिखा थे कि अधार गरी कर दो आप इस दो दो गई क्यरा पुएगा कि अधा कि रेख एजब दो खुएगा इसे पुएगा मद्द प्रदेश के भिंड जिला कलेक्टर संजी सिर्वास्तों इन दिनों प्रे अडियल रवये और तराशाही के चलती सुर्ख्यों में बने हुए हैं इस बार कलेक्टर एक मरीच के अटेंडर से ही भिड़ गए कलेक्टर सहाब ने अटेंडर को जम कर फटकार लगाई इतना ही नहीं कलेक्टर बत्मीजी पर भी उतार आए दरसल कलेक्टर सहाब जिला स्पतान में अचानक दोरे पर पहुँच गए कलेक्टर के पहुचने से हडका मच गया ओपेटी में जाजतर डक्टरों की कमरे खाली पड़े मिले कलेक्टर संजी सिर्वास्तों ने ड्यूटी से गयाब रहने वाले डक्टरों के बारे में जानकारी लिए इसके बाद कलेक्टर ने SNCU, VICU, समेत कई दूसरे वार्डों का भी निरक्षवर्ट किया लेकिन हरवाड में डॉक्टर अपने ड्यूटी से गयाब मिले जिससे कलेक्टर साहब की नराजगी बढ़ गई कैते हैं न कहीं का गुसा कहीं निकालना तो कुछ ऐसा ही हुआ डॉक्टरों का गुसा कलेक्टर साहब ने मरीज के एटेंडर पर ही निकाल दिया कलेक्टर संजी सिर्वास्तों ने ड्यूटी से नदर डॉक्टरों को नूटिस जारी करने के निर्देश दिये हैं साथ ही वाडों में लगे सिसी टीवी भी चेक करने के आदिश दिया जिला स्पताल की बत इंद जामी से कलेक्टर साहब इतना जला गए थे कि ओपीडी के बार खड़े के मरीज के एटेंडर को बागेर लाइन के परचा बनवाने देखते भड़क गए और उन्होंने एटेंडर की भी जम कर क्लास लगा दी कलेक्टर साहब के रवईजे से नराज एटेंडर ने बस सलुकी का विरोध किया जिसे कलेक्टर साहब को और गुसा आ गया विर रपोर्ट रिपब्लिक भारत और अब बात होगी रूस यूक्रेन की रूस यूक्रेन के बीच लगातार युद्जारी है लेकिन अब ही की बात करें तो यूक्रेन का एक मजाग वहां के रास्टपती जलन्सकी का एक मजाग कही ना कही भारी पढ़ते हो इना सरा रहा है बिल्कुल इस वक्त कैसे देखे कुर्स के जो है वो कुरुषेत्र बन चुका है और कैसे ताबट तोड हमने दोनों ही तरफ से यानकी रूस और यूफ्रिन की तरफ से जारी है वो आपको रिपोर्ट के जरी दिखाते हैं कैसे आपको दादे की जलंस्की का एक मजाग पुतिन के लिए इतना हावी हो गया निकि गुस्ते में किस तरह के से पुतिन भढ़क गए हैं वो भी आपको रिपोर्ट के जरी संजाते है क्या होगा जंग का अंजात पुतिन का सीक्रेट आपरेशन घरने से जलंस्की की टेंशन रूस का कुर्सक अपको रुशेत्र बन चुका है जंग का निर्णायक मोड क्या यही से निकलने वाला है दोनों ओर से ताबर तोड हमले हो रही है लेकिन पुतिन के अधाक अब युक्रेण आर्मी के लिए घातक बन चुके है उसके पीछे है पुतिन का वो गुस्सा जो जलंस्की के एक मजाग की वज़े से भड़क गया रुशियन आर्मी ने कुर्सक में युक्रेणी टैंक को थोस्त कर दिया एक के बाद एक ताबर तोड वार हो रहे है पुतिन ने पहले युक्रेणी आर्मी को अंदर घुस्ने दिया फिर एक साथ ऐसे हमले किये जा रहे हैं कि जमीन से आस्मान तक जलंस्की की सेना देहल उठी है युक्रेण पर बारूत बरसाने में पुतिन क्यों आक्रमत हो गए है क्योंकि एक दित पहले यानि युक्रेण की नेशनल डे पर जलंस्की ने उनका मजाग बनाया रेड स्क्वाइर का बीमार बुढ़ा आत्मी जो लगतार सभी को रेड बचन की धमकी देता रहता है उसकी कोई भी धमकी हम पर असर नहीं करेगी जलंस्की की जोश की बज़से एक नई युक्रेणी ड्रोन मिसाइल जिसके दम पर उन्होंने कहा है कि यह हत्यार युद्ध में रूस को पीछे ढखेल देगा पुतिन को रोगना असान नहीं है क्योंकि कुर्सक में घुस्ती युक्रेण आर्मी के खिलाब अब रूसी राश्वती ने अपनी फॉज को ऐसा शस्त्र दिया है जो आस्मान से मौत बरसा रहा है पुतिन ने गुप्त जगा अपनी सैने कमांडरों के से मीटिंग की युद्ध की पूरी रिपोर्ट ली पलटवार का पूरा खाखा बनाया और फिर उस राणीदी का असर दिख रहा है कामोव के बावन एलिगेटर पुतिन के नए फ्लान को लागू करने में ये खतरनाक हेलिकॉप्टर सबसे बड़ा रोल प्ले कर रहा है जो आस्मान से ही दुश्मन के जिकानों को ढूड कर तबाख कर देगा फिलाल जेलंस्की के पास में इसका कोई तोड नहीं है विर रिपोर्ट रिपाप्टिक फारत देखें यूक्रेडी से ना कुर्स्क में घुस्तो चुकी है लगातार वहाँ पर हमली भी जा रही है लेकिन ये यूक्रेड के लिए काफी महंगा इसले भी पढ़ सकता है क्योंकि जिलंस्की के तरफ से पुतिन का मजाग बनाया गया तो यही वज़े है कि अब गुस्से में बोखनाय हुए है पुतिन अब गुदादे किस तरह के से यूक्रेड की तरफ से भी तैयारी हो रही है सबसे शक्तिशाली अटेक हेलिकॉप्टर इस वक्त जो है यूक्रेड की पास है हर मौसम में ओपरेशन के लिए बनाया गया है यह हेलिकॉप्टर यह जो तैयारी है यूक्रिन की तरफ से हो रही है हाइटेक हत्यारों से लेस है हलिकॉप्टर जिसमें के हर तरह की की चीज़ है यानि कि हर हमले का सामना करने के लिए हलिकॉप्टर तैयार है शक्ति चाली 30 mm तोप लेकर ये उड़ता है इसके लावा इस पर गाइड़ेड मिसाली लगी होती है यानि कि आपको दादे की हमले के लिए अन गाइड़ेड रॉकेड से ये जो हलिकॉप्टर है वो पूरी तरह की से लैस है इसके लावा एलिगेटर की फ्लाइट में रेंज जो है 520 km की है वही 310 km प्रते घंटा की 30 रफ्तार भी इस हेलिकॉप्टर में है वही 10,800 किलो वजनी हेलिकॉप्टर ये है तो कुल मिला कर देखिए कहें कि आत्या धुनिक हातियार जो है इस वक्त यूक्रेन के पास है हेलिकॉप्टर की भी हमने शम्ता आपको बताए कि सरके से हेलिकॉप्टर की शम्ता भी इस वक्त यानि की भारी तादाद में इस वक्त यूक्रेन के पास है और यही वज़े है कि यूक्रेन भी इस वक्त जो है ताबटोर हमने करता हुआ रूस पर नज़र आ रहा है चलिए अब आगे बढ़ते हैं अब रूप कर लेते हैं दो मिनिट में फालत का दिल में एक बार फिर फाइरिंग में मचा हर काम पसत्तने के तन में एक बार में हुई फाइरिंग सीट को लेकर मैनेजर से कहा सुनी के बाद एक लड़के ने की हवाई फारिंग पर इसने आरोपी को हिरास्त में लिया खबरों में आगे बढ़ेंगे बैरिकल स्टोर में ब्लास्ट हुआ है काउंटर समें दुकानदार जो है वो गंभी रूप से घायल हो गए है मद्विदेश के बेंड कलेक्टर संजीव श्रीवास्ताओं का एक और वीडियो आया सामने वीडियो वाइरल हो रहा है वीडियो में मरीज के अचैंजर को फटकार लगाते देखे कलेक्टर संजीव यूपिके एचामे दबंगो ने बरपाया जमकर के हैर मामुली कहा सुनी पर घर में घुसकर परिवार पर किया जानलेवा हमला लाथी डंडो से जमकर की मारपीट और तोरफूर पुलिस मामले की जांच कर रही है सीतबूर में पेट्रोल पंबर सेल्समेन के साथ दबंगो ने की मारपीट सिस्टीवी कैमरे में कैद हुई मारपीट पुलिस आरोपियों की तलाश में चुथी मराश्च के अमरावती में अचानक बस पलटने से हासा हो गया बस में सवार दो यात्रों की मौत हो गई 25 यात्री घायर बदावी में अग्याद वाहन की चकर से बाइक सवार यूवक की मौत हो गई है पुलिस भरती परिक्षा देकर के लौट रहे यूवक की हुई मौत पुलिस मामली की जाच पर चुथी यूपी के महुवा में पुलिस भरती परिक्षा का पेपर दिलाने जा रहे बुज़ूर की सडक हासे में मौत हो गई दादा की मौत से सदमे में आए नाती ने परिक्षा छोड़े पुलिस ने दो दर्जन कारूबारियों को किया गिरफतार पुलिस की कारवाई जानी तो दो मिनट में भारत की जरीए हमने बड़ी खबरे आप तक पहुचा है लेकिन वक्त यहां हो चुका है एक छोड़े से ब्रेक करा कहीं मैं जाएगा देखते रहें रेपब्लिक भार